Hello everyone, I am Deepak Sawant, welcome you to my channel Toppers Biology. और toppers biology की जो हमारी आरंभ बैच है इसमें भी आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं standard 11th chapter 3 plant kingdom. Plant kingdom में आज का जो हमारा टॉपिक है या आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है हमारा plant life cycle and alternation of generation. बच्चों, आज का जो टॉपिक है plant life cycle and alternation of generation, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपकी नीट की एग्जाम के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरा, प्लांट के life cycle के बारे में जो अंडरस्टैंडिंग होता है, मतलब काफी सारे बच्चों को plant life cycle and alternation of generation थोड़ा कॉम्प्लेक्स लगता है। सो, आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम बहुत ही इजी तरीके से life cycle के बारे में पढ़ेंगे एंड alternation of generation के बारे में हम बात करेंगे। तो हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे सबसे पहले हम देखते हैं कि plant life cycle. तो फर्स्ट हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि what is life cycle, life cycle क्या है, what is life cycle, what is life cycle. तो अब जैसे देखो, कॉमन अगर हम बोलते हैं तो life cycle मतलब क्या होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो समझो दूसरे किसी ऑर्गेनिज्म में से प्रोड्यूस हुआ, फिर ये ऑर्गेनिज्म, कोई भी ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है, फिर वो एबल नहीं होता है कि वो दूसरे कोई ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर सके। उसके लिए उसको अपनी life cycle में, मतलब अपने पूरी लाइफ में कोई स्टेज में से पास होना होता है। फिर ये जो ऑर्गेनिज्म है ये अपने जैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है। तो ये ऑर्गेनिज्म जो खुद प्रोड्यूस हुआ, अब ये ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है, तो इसके बीच में ये पूरी इसकी life cycle है। अब ये life cycle में ये ऑर्गेनिज्म कुछ स्टेजेस में से पास होता है, उसको हम बोलते हैं life cycle. तो जैसे देखो, life cycle की अगर हम प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें जो आपकी स्कूल की एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो what is life cycle? So life cycle means all the stages through which an organism passes from one generation of zygote to the next generation of zygote, so that is called a life cycle, या तो that is called a plant life cycle.
मैं वापस डेफिनेशन को रिपीट करता हूं, मींस के what is life cycle. Life cycle means all the stages through which an organism passes from zygote of one generation to the zygote of next generation, so that is called a life cycle. उसको हम बोलते हैं life cycle. तो जैसे अब देखो बच्चों, यहाँ पे हमने क्या देखा, जाइगोट। समझो कि ये हमारा एक जाइगोट है। बच्चों जाइगोट कैसा होता है? तो जाइगोट हमारा डाइप्लोइड होता है। प्लीज रिमेंबर, जाइगोट डाइप्लोइड होगा। डाइप्लोइड का मतलब होता है it contains pair pairs of chromosome, इसमें पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। So that is the zygote. अब बच्चे देखो जाइगोट कैसे बनता है, तो जाइगोट आपका जो हैप्लोइड गैमेट्स होते हैं उनका जो फ्यूजन होता है, तो उस फ्यूजन से, जिसको हम बोलते हैं सिनगेमी, उस फ्यूजन से आपका डाइप्लोइड जाइगोट बनता है। जैसे example आप देखो कि ये हमारा मेल गैमेट है जो हैप्लोइड है, ये हमारा फीमेल गैमेट से जो हैप्लोइड है, ये दोनों हैप्लोइड जो गैमेट है इनका फ्यूजन होता है। That fusion का मतलब बच्चों क्या होता है, syngamy, that is called syngamy. So fusion of male gamete and female gametes, so they form, it forms diploid zygote. ये आपका क्या बनाएगा, जाइगोट बनाएगा। कैसा होगा ये जाइगोट आपका, तो ये जाइगोट हमारा डाइप्लोइड होगा। तो इस तरह से आपका जाइगोट बनता है। अब आप देखो ये जो जाइगोट है ना, ये वापस मतलब अपनी लाइफ में कुछ स्टेज में से पास होगा, फिर ये अपन ये इतना एबल हो जाएगा कि ये जाइगोट अपने जैसे दूसरे जाइगोट को प्रोड्यूस करेगा। अब ये तुरंत ही तो प्रोड्यूस नहीं करेगा, मतलब ये कुछ अपनी life cycle में अपने आप को प्रिपेयर करेगा, फिर ये प्रोड्यूस करेगा। तो वो सारी जो स्टेज में से जाइगोट पास होता है, किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो जाइगोट पास होता है, वो सारे स्टेज मिलके किसी भी ऑर्गेनिज्म की life cycle बनता है, किसी भी ऑर्गेनिज्म की life cycle बनता है। अब जैसे हमने देखा कि जो जाइगोट है हमारा डाइप्लोइड है, अब ये जो डाइप्लोइड जाइगोट होता है ये प्रोड्यूस करता है डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी। ये आपका क्या प्रोड्यूस करेगा, diploid, diploid sporophytic, sporophytic plant body, plant body. अब जैसे देखो बच्चों, मैंने क्या बताया कि ये जो जाइगोट है ये जाइगोट प्रोड्यूस करेगा डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी। मतलब ये जो स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी है ये आपकी कैसी है, डाइप्लोइड है।
मींस के it contains pairs of chromosome. यहाँ पे भी टू एन क्रोमोसोम है, यहाँ पे भी टू एन क्रोमोसोम है, मतलब इक्वल है ना, इसके अंदर भी टू एन है, इसके अंदर भी टू एन है। तो ये जाइगोट जो डिवाइड हुआ तो जो पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम तो दोनों में सेम है, तो इस डिवीजन को हम बोलते हैं equational division. So this is called equational division. Equational division को हम कॉमनली बोलते हैं माइटोसिस। सो माइटोसिस, तो यहाँ पे आपका वर्ड्स आएगा माइटोसिस। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि zygote divide by mitosis division and it produce diploid sporophytic plant body. Zygote आपका माइटोटिक सेल डिवीजन से डिवाइड हुआ, माइटोटिक सेल डिवीजन से डिवाइड होने के बाद ये जाइगोट ने डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी बनाया। अब आप देखो ये जो डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी है ये हैप्लोइड स्पोर्स प्रोड्यूस करेगा। तो आप देखो मतलब अब क्या है हमारा कि ये जो स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी है, ये आपकी स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी है, कैसी है, डाइप्लोइड है। ये स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी आपकी प्रोड्यूस करेगा, क्या प्रोड्यूस करेगा, स्पोर्स। सो ये प्रोड्यूस करेगा आपका स्पोर्स, बराबर। अब ये जो स्पोर्स होते हैं ये आपके कैसे होते हैं, हैप्लोइड होते हैं, हैप्लोइड। ये जो स्पोर्स होंगे ये आपके हैप्लोइड होंगे। हैप्लोइड का मतलब क्या होता है, देखो ये हमारा डाइप्लोइड था, ये डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी ने हैप्लोइड स्पोर्स को प्रोड्यूस किया, मींस के it contains single pair of chromosome, मतलब यहाँ पे एक ही क्रोमोसोम है, मतलब एक ही पेयर है क्रोमोसोम की, डबल नहीं है। इसके अंदर डबल पेयर है, इसके अंदर एक ही है, मतलब यहाँ पे टू एन है जबकि यहाँ पे एन है, मतलब दो एन में से आपका एक ही एन हो गया। इस डिवीजन को हम क्या बोलेंगे, reduction division, that is called reduction division. Reduction division को हम कॉमनली बोलते हैं मियोसिस। सो ये हो गया हमारा मियोसिस, मियोसिस। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो डाइप्लोइड स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी है, it divide by meiosis division and then it produce haploid spores in spores mother cell. कहां पे ये प्रोड्यूस करेगा, ये क्वेश्चन भी आपको नीट में पूछा जाता है, ये क्वेश्चन भी आपको नीट में पूछा जाएगा। सो कहां पे ये प्रोड्यूस करेगा, in spores mother cell, spores mother cell में, स्पोर्स मदर सेल जिसको हम कॉमनली बोलते हैं S M C, S M C spores mother cell.
तो ये जो मतलब हमारी जो साइकिल है, इस साइकिल को आपको याद रखना है नीट के लिए। फर्स्ट आप क्या है कि जो जाइगोट है, डाइप्लोइड जाइगोट होता है, वो माइटोसिस डिवीजन से डिवाइड होता है and then it produce diploid sporophytic plant body. Now this diploid sporophytic plant body divide by meiosis division and produce haploid spores in spores mother cell. ये क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि भाई कहाँ पे स्पोर्स बनते हैं, तो जो आपके स्पोर्स मदर सेल है वहां पे बनते हैं। ये आपका नीट वाला क्वेश्चन हो गया, ये हमारा नीट वाला क्वेश्चन हो गया, बराबर। अब आप देखो कि ये जो स्पोर्स है, ये जो आपके स्पोर्स है, ये स्पोर्स माइटोसिस डिवीजन से अब डिवाइड होंगे और डिवाइड होने के बाद they produce gametophytic plant body. So ये आपका क्या प्रोड्यूस करेगा, मतलब कि spores produce gametophytic plant body. ये जो स्पोर्स है ये आपका गेमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी प्रोड्यूस करेगा, gametophytic, gametophytic plant body. अब जो गेमेटोफाइटिक आपकी प्लांट बॉडी होती है वो आपकी कैसे होती है, हेप्लोइड होती है। प्लीज रिमेंबर, सो गेमेटोफाइटिक जो प्लांट बॉडी होगी वो हेप्लोइड है। किसने प्रोड्यूस किया, स्पोर्स ने प्रोड्यूस किया। स्पोर्स कैसा है आपका, हेप्लोइड है, मींस के it contains single pair of chromosome. ये जो हेप्लोइड स्पोर्स है इसने haploid gametophytic plant body produce की, मतलब एन था और एन ही रहा, मतलब सेम ही रहा ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इक्वेशनल डिवीजन। और इक्वेशनल डिवीजन को हम क्या बोलते हैं, माइटोसिस। मींस के यहां पे हमारा वर्ड्स आएगा माइटोसिस, माइटोसिस, माइटोसिस। सो अब आप देखो, मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि haploid spores produce, haploid spores produce haploid gametophytic plant body by the mitosis. Mitosis division से ये जो हेप्लोइड स्पोर्स है आपका ये हेप्लोइड गेमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी बनाएगा। अब ये जो हेप्लोइड गेमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी है इट प्रोड्यूस गेमेट्स, ये आपके गेमेट्स बनाएंगे, male gametes and female gametes. So ये जो gametophytic, haploid gametophytic plant body है इट प्रोड्यूस, इट प्रोड्यूस आपके क्या प्रोड्यूस करेगा, गेमेट्स प्रोड्यूस करेगा। सो ये आपके गेमेट्स प्रोड्यूस करेगा, male gametes and female gametes. So male gamete, male gamete and female gamete, female gamete, female gamete produce करेगा by the process of gametogenesis. उस प्रोसेस को हम बोलते हैं gametogenesis. So that process is known as a gametogenesis. क्या बोलेंगे, Gametogenesis, gametogenesis. Now अब आप देखो कि ये जो आपका हेप्लोइड गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी है, ये हेप्लोइड गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी ने male gamete and female gamete produce किया by the process of gametogenesis. जो आपके मेल गैमेट है वो भी आपके हेप्लोइड है और जो फीमेल गैमेट है वो भी आपका हेप्लोइड है, बराबर, हेप्लोइड है। सो, अब ये जो दोनों मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का फ्यूजन होता है, ये दोनों male gamete and female gamete का फ्यूजन होता है और वापस ये बनता है आपका जाइगोट। मतलब आप देखो जाइगोट से जो हमारी साइकिल स्टार्ट हुई और जाइगोट पे ही हमारी साइकिल कंप्लीट हुई, बराबर। So that is called a life cycle. अब देखो कि ये life cycle, प्लांट अपनी जो life cycle कंप्लीट करता है ना, तो ये अलग-अलग स्टेज में से पास होता है, अलग-अलग स्टेज में से पास होता है। ये सारे स्टेज मिलके आपकी life cycle बनती है। मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि प्लांट में गैमेटोफाइटिक जनरेशन भी होता है और प्लांट में स्पोरोफाइटिक जनरेशन भी होता है। मींस के we can say that, we can say that there is a gametophytic generation and sporophytic generation in plant. Plant में गैमेटोफाइटिक जनरेशन भी होता है और स्पोरोफाइटिक जनरेशन भी होता है, और ये दोनों जनरेशन प्लांट अपनी life cycle में ये दोनों जनरेशन को कंप्लीट करता है, बट ऑल्टरनेट कंप्लीट करता है। ऑल्टरनेट मतलब अगर समझो कि स्पोरोफाइटिक जनरेशन है, उसके बाद ये गैमेटोफाइटिक जनरेशन में जाएगा, देन वापस स्पोरोफाइटिक जनरेशन एंड देन वापस गैमेटोफाइटिक जनरेशन, तो ये अल्टरनेशन होता है। तो नाउ अब जिसे हम देखते हैं कि alternation of generation means what. So alternation of generation मतलब हम वी कैन से दैट कि what is alternation generation. So alternation, alternation of generation means alternation of spores producing, alternation of spores producing sporophytic plant body to the gamete producing gametophytic plant body is known as a alternation of generation. इसको हम बोलते हैं alternation of generation. I again repeat the definition because this definition may ask in your, uh, school exam, या तो आपकी ये बोर्ड की, uh, सॉरी नीट की एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। So what is alternation of generation? So we can say that alternation of generation means alternation of spores producing sporophytic generation to the gamete producing gametophytic generation. So that is called a alternation of generation.
And this alternation of generation occurs in almost all the plant. ये जो alternation of generation होता है ये ऑलमोस्ट सारे प्लांट में पाया जाता है, सारे प्लांट में पाया जाता है। बट अब देखो तो प्लांट की जो life cycle होती है उसमें स्पोरोफाइटिक, अ, जनरेशन भी होता है और गेमेटोफाइटिक जनरेशन भी होता है, और ये दोनों जनरेशन आपके अल्टरनेट होते हैं। मैं वापस रिपीट करता हूं कि जैसे यहाँ पे, अ, please remember it is very important, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी नीट की एग्जाम के लिए, काफी इंपॉर्टेंट है कि जो आपका डाइप्लोइड जाइगोट है ये माइटोसिस डिवीजन से आपका diploid sporophytic plant body produce करेगा। Now this diploid sporophytic plant body produce haploid spores by the process meiosis, by the process meiosis. Now these haploid spores produce haploid gametophytic plant body by the process that is called a mitosis. Now this haploid gametophytic plant body produce male gamete and female gamete by the process of gametogenesis. Now the fusion of male gamete and female gamete produce diploid zygote. So this is called a life cycle of a plant. ये प्लांट की life cycle है। अब आप देखो कि जो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट होते हैं इनमें जो life cycle होती है वो डिफरेंट होती है। मीन्स कि हम बोल सकते हैं कि there is a different life cycle in a different plant, different life cycle in a different plant. जैसे example आप देखो तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूं कि कौन-कौन सी life cycle होती है। तो फर्स्ट जैसे होती है हमारी haplontic life cycle. So first होगी हमारी haplontic life cycle, haplontic life cycle. कुछ प्लांट में हेप्लोन्टिक life cycle होती है जहां पे जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो हेप्लोइड होती है, जहां पे जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो हेप्लोइड होती है। सेकेंड होता है आपका diplontic life cycle, diplontic life cycle. Diplontic life cycle मतलब कि जहां पे जो मेन प्लांट बॉडी होगी वो डाइप्लोइड होगी, और कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें डाइप्लो हेप्लोन्टिक life cycle होती है, डाइप्लो हेप्लोन्टिक, हेप्लोन्टिक life cycle होती है, life cycle. सो ये जो life cycle है, ये जो डिफरेंट डिफरेंट life cycle है जो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट में होती है, they are also very important for your NEET exam. But इनको हम अगले लेक्चर में देखेंगे, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में हम हेप्लोन्टिक life cycle के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम डाइप्लोन्टिक life cycle के बारे में बात करेंगे, then diplontic haplontic life cycle के बारे में बात करेंगे, और इस तरह से हमारा जो थर्ड चैप्टर है plant kingdom वो कंप्लीट हो जाएगा। So thank you very much for watching my lecture. So keep watching and keep studying. अगर आप मेरी चैनल टॉपर्स पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, जिससे जितने भी आने वाले वीडियो लेक्चर है वो सारी वीडियो लेक्चर की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। So keep watching and keep studying और हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.